तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, बीते शुक्रवार यानी कि एक दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी Ranbir Kapoor की फिल्म Animal, जिसने सिनेमाघरों में तहलका मचा रखा है और फिल्म Box Office पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके साल दो हज़ार तेईस के सारे बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम कर चुकी है। फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में छठवां दिन चल रहा है और दोस्तों आज छठवें दिन भी फिल्म Box Office पर कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर रही है और कई ऐसे रिकॉर्ड जो बॉलीवुड की फिल्में आज तक ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर पाए, चाहे वो शाहरुख खान की जवान हो या फिर पठान या फिर टाइगर थ्री या फिर सनी देओल की गदर टू। लेकिन दोस्तों Animal फिल्म Box Office पर जो इतिहास रच रही है वो वाकई काबिले तारीफ है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि Animal फिल्म ने अपने पहले पांच दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई कर ली है, वही फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने छठवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का छह दिनों का world wide box office collection कितना हो जाएगा, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है, कितने शोज है, कितने हाउसफुल है, कितने परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Ranbir Kapoor को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म Animal की तो इस फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है। Ranbir Kapoor की फिल्म Animal का फैंस को सालों से इंतजार था और इतना ज्यादा इंतजार था कि इस फिल्म की रिलीज डेट को भी कई बार टाला जा चुका है, क्योंकि इस वजह से क्योंकि फिल्म के मेकर चाहते थे कि फिल्म को ऐसे मौके पर रिलीज किया जाए ताकि किसी बड़ी फिल्म से फिल्म का क्लैश ना हो और फिल्म को कमाई करने के लिए अच्छा खासा टाइम मिल जाए। और यही हुआ। एक दिसंबर को फिल्म के पास कोई बड़ा क्लैश नहीं था। सैम बहादुर थी विक्की कौशल की, लेकिन वो फिल्म अपनी जगह ठीक कमाई कर रही है। लेकिन Animal जिस तरह से Box Office पर तूफान मचा रही है वो वाकई काबिल तारीफ है। और फिल्म को अच्छा खासा टाइम भी मिला क्योंकि फिल्म के बाद कोई बड़ी फिल्म अभी फिलहाल रिलीज नहीं होने वाली है और यही वजह है कि दिन ब दिन अभी तक फिल्म के कलेक्शन में हमें कोई भी गिरावट देखने को नहीं मिली है और फिल्म Box Office पर तूफानी कमाई कर रही है। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसको डायरेक्ट किया था संदीप रेड्डी वांगा ने। फिल्म को प्रोड्यूस किया था भूषण कुमार और कृष्ण कुमार ने। फिल्म में हमें Ranbir Kapoor, अनिल कपूर और बॉबी देओल और रश्मिका मंदाना अहम किरदारों में नजर आए थे और फिल्म का बजट लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए का था। लेकिन दोस्तों यहां पे जिस तरह से Box Office पर परफॉर्म किया है फिल्म Animal ने, ये बजट तो कुछ भी नहीं है और कोई मायने नहीं रखता है ये बजट, क्योंकि फिल्म Box Office पर वो कमाई कर रही है जो शायद कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। और वजह इसकी ये है क्योंकि हिंदुस्तान की जनता के अलावा विदेशों में भी ये फिल्म खूब पसंद की जा रही है। क्रिटिक्स ने भी फिल्म को पॉजिटिव रिस्पांस दिया था और यहां पे फिल्म को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रिस्पांस मिला और इसी वजह से ये फिल्म Box Office पर तबाही मचाने में कामयाब रही। आपको बताता चलूं मैं कि Animal फिल्म ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर तिरसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई पूरे इंडिया से नेट की थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था वो एक सौ सोलह करोड़ रुपए का था। दूसरे दिन फिल्म ने कमाए थे पूरे इंडिया से सड़सठ करोड़ सत्ताईस लाख रुपए और तीसरे दिन फिल्म की कमाई थी इकहत्तर करोड़ छियालीस लाख रुपए। और अपने तीन दिनों के वीकेंड पर, जहां दोस्तों अपने तीन दिनों के वीकेंड पर यह फिल्म बहुत बड़ी कमाई करने में कामयाब रही, जो कि एक रिकॉर्ड तोड़ कमाई आप कह सकते हैं। तीन दिनों में फिल्म ने दो सौ एक करोड़ तिरपन लाख रुपए, तीन दिनों में दो सौ एक करोड़ तिरपन लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था वो लगभग तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए अपने पहले तीन दिनों में था। चौथे दिन फिल्म की कमाई रही लगभग चवालीस करोड़ रुपए की। जहां दोस्तों चौथे दिन फिल्म ने मंडे को एक शानदार और एक बड़ा मंडे हासिल किया, यानी कि इस दिन अपने चौथे दिन वीकेंड से बाहर आने के बाद जब कोई भी छुट्टी ना हो, कोई भी हॉलिडे ना हो, इतना कलेक्शन कोई भी फिल्म आज तक नहीं कर पाई जितना Animal ने किया। यह भी अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। चौथे दिन मंडे को फिल्म ने कमाए थे चवालीस करोड़ रुपए और फिल्म की चार दिनों की टोटल कमाई पूरे वर्ल्ड में चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए हो गई थी। उसके बाद पांचवें दिन फिल्म का जो कलेक्शन रहा वो रहा अड़तीस करोड़ रुपए। जहां दोस्तों अड़तीस करोड़ अपने पांचवें दिन यानी कि ट्यूसडे को ये फिल्म करने में कामयाब रही और फिल्म का पांच दिनों का टोटल Box Office collection दो सौ चौरासी करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो चुका है। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन तीन सौ चालीस करोड़ रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए हैं लगभग एक सौ साठ करोड़ रुपए और कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में पांच सौ करोड़ रुपए अपने पहले पांच दिनों में पांच सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा छू लिया है फिल्म Animal ने, जो कि अभी तक का काफी बड़ा रिकॉर्ड है। और शाहरुख खान की जवान के बाद अब अगर किसी का नंबर है तो वह है Ranbir Kapoor की फिल्म Animal का। अब दोस्तों यहां पे बात करूंगा मैं छठवें दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज की जो ऑक्यूपेंसी है वो भी कमाल की है। दिल्ली एन सी आर के अंदर बीस परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी है। फिल्म के पास बारह सौ सत्तर शोज है, जिसमें से एक सौ साठ शोज ऑलमोस्ट फुल है और दो सौ बाईस फास्ट फिलिंग है। मुंबई के अंदर बारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास नौ सौ नब्बे शोज है, जिसमें से पच्चीस ऑलमोस्ट फुल है और पचहत्तर फास्ट फिलिंग है। पुणे के अंदर सोलह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तीन सौ सोलह शोज है। बेंगलुरु के अंदर सात परसेंट की ऑक्यूपेंसी, हैदराबाद के अंदर दस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, कोलकाता के अंदर सात परसेंट की, अहमदाबाद के अंदर सात परसेंट और चेन्नई में भी बारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी फिल्म आज अपने छठवें दिन दर्ज कर रही है। तो फिल्म की जो छठवें दिन की कमाई है आज पूरे इंडिया से वो लगभग बत्तीस करोड़ रुपए, जहां दोस्तों बत्तीस करोड़ आज अपने छठवें दिन भी ये फिल्म पूरे इंडिया से नेट कर रही है। और फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है छह दिनों का वो पांच सौ पचपन करोड़ रुपए हो जाएगा।
यहां पे अपने छह दिनों में अपने छठवें दिन बत्तीस करोड़ रुपए कमाने के बाद फिल्म का छह दिनों का इंडिया के अंदर तीन सौ सोलह करोड़ और पूरे वर्ल्ड में पांच सौ पचपन करोड़ रुपए हो जाएगा और फिल्म Box Office पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। लेकिन दोस्तों आपको कैसी लगी है फिल्म Animal, कमेंट में जरूर बताइएगा।